राम राम जी सारे ने। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट था कि जो आपकी कॉलेज की merit list है वो कैसे चेक करें कि उनका कॉलेज किस merit list में आया। तो बहुत सारे स्टूडेंट ये कह रहे थे कि हमारे जो लॉगिन आईडी कर रहे हैं वो फेल दिखा रहा है। तो सबसे पहले आपको ऊपर भरना है D H C merit list 2021 Haryana, ठीक है, ये चीज़ आपको फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो D H C admissions dot N I C dot in, ठीक है, इस वेबसाइट पे जाके आपको ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद सामने देखो ये साफ साफ लिखा है कि merit list is declare, student can check using know your result link in home page, ठीक है, कि आपकी जो merit list है वो डिक्लेयर कर दी है। जो भी स्टूडेंट है वो आप अपनी merit list कहाँ चेक कर सकता है, नो your result वाले ऑप्शन पे। वो ऑप्शन कहाँ मिलेगा आपको, वो ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे जो आपके तीन लाइंस बनी है यहाँ पे आप यहाँ पे आप देखोगे तो आपको जो फोर्थ नंबर पर जो नो your result है इस पर आप क्लिक करो, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद ये आएगा कि आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पर फिल करनी है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नाम फिल करना है। नाम फिल करने के बाद आपको अपना मतलब यूजी और ये यहाँ पर फर्स्ट merit list ऐसे दिखा देगा। और जैसे ही आप इस पर गो पे क्लिक करोगे, ठीक है, गो पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आएगा, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि हमारा नहीं आया, तो उसके नीचे आपका ये आएगा कि आपके जो रजिस्ट्रेशन आईडी है, नाम है और ये, ठीक है। और उसके नीचे, ठीक है, रजिस्ट्रेशन आईडी वगैरह नाम के नीचे आएगा आपका जो कॉलेज मिला है आपको, आपकी जो मतलब कोर्स है, आपके जो मतलब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वगैरह है, आपकी प्रेफरेंस नंबर कौन सी थी, यानी कि आपने जो ये कॉलेज है कौन से नंबर पर फिल किया था, पहले नंबर पर इसका इसने जो कॉलेज फिल किया था वो इसको अभी merit list में पहले नंबर वाले में इसका नाम नहीं आया, तो इसको प्रेफरेंस नंबर दो वाले कॉलेज में इसका नाम आया। और साथ में यहाँ पर लिखा है कि note first merit list is valid up to 18 सितंबर, ठीक है, यानी कि अब 18 सितंबर तक ये मेरिट वैलिड है और 18 सितंबर तक आपको ऑफलाइन तो जाके ऑफलाइन तो जाके फीस कटवानी है और ऑफलाइन ही जाके आपको वहाँ पे अपनी Document Verification करवानी है। Document Verification से रिलेटेड मैंने वीडियो बना रखी है, तो आप वो वीडियो चेक कर सकते हो। अगर अब भी मतलब इस वीडियो के बाद भी किसी का लॉगिन नहीं हो रहा है तो वो अपने कॉलेज में जाके कांटेक्ट करे, कौन से कॉलेज में जाए जहाँ पर उसने फर्स्ट प्रेफरेंस डाली थी, यानी कि जो फर्स्ट प्रेफरेंस वाला कॉलेज था उसमें जाके कांटेक्ट करे, ठीक है। तो होपफुली वीडियो ठीक ठाक लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करो और Share कर दो, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस डाउट में ही है तो हर स्टूडेंट्स के पास Share कर दो। Thank you.